फ्रेंड्स, आज मैं आपको कोकेडेमाज प्लांट्स में किस तरह से वाटरिंग करना है ये बताऊंगी। ये देखिए, मैंने बकेट में पानी भर करके रखा है और कोकेडेमाज प्लांट्स के जो बने हुए हैं उनको पानी में डिप करके इस तरह से पानी के बुलबुले की तरह जब तक पानी अंदर को खींचेगा, बुलबुले जैसे निकलेंगे और पानी अंदर अपने आप प्लांट लेता रहेगा। जब ये बुलबुले बंद हो जाएं तो पानी इसको पूरा मिल चुका है। इस तरह से मैंने इसमें मनी प्लांट लगाया है कोकेडेमा में और काफ़ी दिन पहले लगाया था, हरा भरा है मेरा ये पौधा। ये इसमें मैंने लगाया है गुड़हल का डाली कटिंग लगाई है और एक इरंथीमम, ये थोड़ा बड़ा है कोकेडेमा तो पानी थोड़ा ज़्यादा समय लेगा ऑब्जर्व करने में अंदर। तो ठंडियों के समय में इसमें सप्ताह में एक बार मैं इसमें पानी इस तरह से देती हूँ। गर्मियों में दो दिन तीन दिन पे पानी इस तरह से देना पड़ेगा। बाकी फवारे लगा करके आप डेली गर्मियों में पानी देंगे, पौधा हरा भरा बना रहेगा। ये गुड़हल का डाली है और ये इरेंथेमम है जो कि दोनों की कटिंग मैंने लगाई है, लग गई है। बीस दिन पहले इसको लगाया था तो मेरा अभी ये सूखा नहीं है, लग चुका है। इस तरह से सारी कटिंग्स मैं लगाती हूँ, सारी कटिंग्स लग जाती हैं। मेरा सिंगोनियम है, ग्रीन सिंगोनियम, ये तीन महीने पहले लगाया था। इसकी थोड़ी सी कटिंग भी मैंने इससे निकाल ली है और ये काफ़ी अच्छा इसका ग्रोथ हो रहा है। इसमें मैंने नारियल का कोकोपीट वाला जो ऊपर का हिस्सा होता है उसका जूट वो लगाया है, बांध करके रस्सी में सेट कर दिया है और ये पानी काफ़ी अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। इसी तरह से ये मग में मैंने पेंट करके इसको भी यहाँ पे एरो हेड वाला सिंगोनियम लगाया है, काफ़ी सुंदर दिखता है ये भी। इसको हैंग कर रखा था, अभी पानी देने के लिए मैंने नीचे निकाला है। और ये मेरा एग्लोनिमा है जो कि इसकी लीव्स काफ़ी सुंदर दिखती हैं और ये मटकी में मैंने पेंट करके इसको भी लगाया है। तो जितने भी मेरे प्लांट्स होते हैं सब वेस्ट मटेरियल से मैं प्लांट्स को अपने लगा लेती हूँ। और मेरे यहाँ पॉट बड़े छोटे हर तरह के हैं, लगभग छोटे प्लांट्स के लिए छोटे पॉट रखती हूँ ताकि मिट्टी ज़्यादा खपत ना हो और मेरे पास पौधों की वैरायटी खूब सारी हो जाए। तो इस तरह से मैं छोटे पॉट्स ज़्यादा रख रही हूँ अपने पास और पानी इस तरह से पौधों में दे दी जाती है, बकेट में डिप करके, वेस्ट भी नहीं जाता। तो ठंडियों में पौधों को पानी की बहुत ही कम ज़रूरत होती है। ये एग्लोनिमा के बगल में मेरा बोट लिली है, उसमें पहले पानी दे दिया मैंने। इसी तरह से ये मेरा पत्थरचट्टा का पौधा हैंग कर रखा है, तो बकेट को ऊपर करके मैं इसको डिप कर रही हूँ ये इस तरह से। तो एक सप्ताह पहले मैंने इसे पानी दिया था और कितना हरा भरा ये बना हुआ है। ये भी बीस दिन का पौधा हो गया है। पौधे इस तरह से आप हैंग करके रखें या फिर कहीं पे भी ट्रे में, प्लेट पे कहीं भी अंदर रखें, बाहर रखें तो ज़्यादा जगह नहीं लेते हैं और पौधे आपके पास बने रहते हैं। इस तरह से कोकेडेमाज में पानी देना चाहिए पौधों को।